चार साल की मीरा जब किसी शादी में गई तब उन्हें शादी का concept इतना fascinating लगा कि उन्होंने अपनी मा से पूछा कि उनका husband कौन होगा उनकी मा ने मजाग में कृष्णा जी की मूर्ती की तरफ इशारा कर दिया मीरा ने उसी दिन से कृष्णा जी को अपना मान लिया था क्यूकि उनकी प्रेम भक्ती कोई समझ ना पाया और उनकी शादी करा दी गई भोज राज से हर जगा से इतना विरोध सैने के बाद मीरा ने तुलसीदास जी की सजेशन से ये फैसला लिया कि वो अपना पूरा जीवन द्वारका में बिताएंगी